नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना काका ललित सिंह, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में जो है मैं आपको बताने वाला हूं कि भैया आपने जो है crypto market के अंदर हो और नए नए हो तो आपको बिल्कुल से देखने के लिए मिलता होगा यहाँ पर कि बहुत सारे लोग यहाँ पर एक वर्ड का यूज़ कर रहे हैं, बेल, कि भैया बेल ने ये कर दिया, भेल ने वो कर दिया, भेल ने वो कर दिया। एंड यहाँ पर आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि भेल होता क्या है, किस तरीके से इसको डिफाइन किया जाता है, आखिरकार भेल यहाँ पर पूरा का पूरा है क्या सीन। तो वो सारी चीज़ यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ। देखो सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको यहाँ पर बिल्कुल से क्लियर कर दूं, वेल हालांकि एक मछली का नाम है और crypto के अंदर जो है यहाँ पर एक जो यहाँ पर हम crypto market को बोलते हैं एक बहुत बड़ा समुद्र है crypto का, या फिर मैं बोलूँ एक पैसे का। अब देखो यहाँ पर जाहिर सी बात है, हम समुद्र से अगर कंपेयर करेंगे तो समुद्र के अंदर जो है यहाँ पर बड़ी बड़ी जो है भेल देखने के लिए मिल जाती हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा पावर होती है। वैसे ही crypto के अंदर जो है हम देखने के लिए मिलता है कि यहाँ पर crypto market के अंदर जिसके पास सबसे ज़्यादा crypto रही होगी, या फिर मैं बात करूँ कि जिसके पास सबसे ज़्यादा bitcoin रहा होगा वो बड़ा है एंड वो भेल है। अब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि सारे के सारे बड़े भेल मिलेंगे, जैसा कि हम देखते हैं कि यहाँ पर समुद्र के अंदर और भी बहुत सारी मछलियाँ जो देखने के लिए मिलती हैं, तो वैसे ही crypto के अंदर भी बहुत सारे जो होल्डर देखने के लिए मिलते हैं। तो यहाँ पर हम डिफाइन कर पाते हैं उसको देखते हुए कि किसके पास कितने यहाँ पर bitcoin की पावर है, तो वो क्या नाम जो है इसका कहलाया जाएगा। तो यहाँ पर हम सीधी सीधी बात हम बोलें तो रैंक ऑफ bitcoin होल्डर जो है देने वाले हैं। अब देखो रैंक यहाँ पर क्या है, हम ऐसे नहीं रैंक देंगे एक दो तीन चार रैंक, ऐसे नहीं, यहाँ पर हम उनका नेम डिफाइन करने वाले हैं कि भैया अगर आपके पास इतने bitcoin है तो आपका वॉलेट का नाम ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, या फिर हम उससे क्या कह पाएंगे, क्योंकि हम सभी को पता है कि जो crypto है वो डिसेंट्रलाइज है, यहाँ पर किसी के आइडेंटिटी यहाँ पर जो है रिवील नहीं होती है, कौन है कैसे है ये नहीं पता होता, लेकिन एक एड्रेस है उससे हम पहचान सकते हैं। तो हम उस एड्रेस को ही नाम दे देते हैं कि भैया ये तो बेल है क्योंकि इसके पास बहुत ज़्यादा crypto है। तो वो देखेंगे तो आप इससे पता लगा पाओगे कि आप जो crypto की किस कैटेगरी के अंदर आते हो, वो सारी चीज़ देख लेना। तो हम क्या है यहाँ पर जीरो bitcoin से चलेंगे कि अगर आपके पास bitcoin की वैल्यू कुछ भी नहीं है तो आप क्या कहलाओगे। अगर आपके पास bitcoin जो है पाँच हज़ार भी bitcoin है तो आप जो है क्या कहलाओगे। अब देखो पाँच हज़ार bitcoin की जो कीमत है बहुत ज़्यादा यहाँ पर हो जाती है, वो सारी चीज़ हम देखने वाले हैं। पहली चीज़ तो अगर आपके पास यहाँ पर कोई भी बीटीसी नहीं है, मतलब जीरो कॉइन, जीरो बोले तो जीरो पॉइंट में भी नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना, बीटीसी आपके पास है ही नहीं है, आपके वॉलेट में बीटीसी है ही नहीं है, तो आपका वॉलेट जो है यहाँ पर क्या कहलाएगा, हम उनको बोलेंगे नो कॉइनर, ठीक है ना। तो सिंपल सी भाषा में नो कॉइनर हमें पता चलता है कि यहाँ पर इसके पास कॉइन ही नहीं है। अब दूसरी चीज कि आपके पास बीटीसी तो है लेकिन पूरी एक बीटीसी नहीं है, कुछ बीटीसी यहाँ पर है, बोले तो 0.1 या फिर 0.001, यानी एक बीटीसी से कम है, तो आप जो है यहाँ पर क्या कहलाए जाओगे, आप यहाँ पर कहलाए जाओगे श्रिम्प।
है ना। इसके बाद में अगर आपके पास पूरी एक बीटीसी है या फिर 1.1 कुछ बीटीसी भी है, यानी एक बीटीसी के आसपास आपके जो है पोर्टफोलियो में या फिर मैं बोलूँ यहाँ पर वॉलेट में है, तो आपका जो यहाँ पर नाम हो जाएगा वो हो जाएगा Crab. जी दोस्तों हाँ, ये जो आपके नाम है वो सारे के सारे समुद्री जीवों से मिलते हुए आपको जो नजर आ रहे होंगे। Crab आपने सुना होगा, श्रिम्प आपने ना सुना होगा, एंड वेल भी आएगा। वेल हम कब पे डिफाइन करेंगे वो चीज़ हम देख लेते हैं। अगर आपके पोर्टफोलियो आपके वॉलेट में जो है यहाँ पर टेन बीटीसी है तो आप जो यहाँ पर Octopus कहलाए जाओगे, ठीक है ना। Octopus आपने सुना होगा। इसके बाद में अगर आपके पास में एक यहाँ पर 50 बीटीसी हैं तो आप क्या कहलाए जाओगे, तो आपको हम सीधा सीधा बोल देंगे कि भैया आप हो यहाँ पर फिश, ठीक है ना। अब फिश कौन सी वाली, यहाँ पर फिश नहीं, ओनली फिश हम बोल देंगे क्योंकि एक फिश की प्रजाति यहाँ पर आ जाती है। इसके बाद में यहाँ पर आपका अगर 100 बीटीसी आपके पास हैं तो आप क्या कहलाओगे, तो आप यहाँ पर कहलाओगे डॉल्फिन। जी दोस्तों हाँ, तो यहाँ पर आप जो है डॉल्फिन कहलाओगे अगर आपके पोर्टफोलियो आपके वॉलेट में 100 बीटीसी हैं। इसके बाद में अगर आपके पास में 500 बीटीसी हैं तो आप यहाँ पर कहलाओगे शार्क। जी दोस्तों हाँ, शार्क जो है यहाँ पर आप कहलाने लग जाओगे। अब इसके बाद में अगर आपके पास में 1000 बीटीसी हैं तो आप कहलाए जाओगे Whale. जी दोस्तों हाँ, अब जो आपने नाम सुना था Whale वो यही है। अगर आपके जो पोर्टफोलियो के वैल्यूएशन यहाँ पर, या फिर मैं बोलूँ आपके पास 1000 बीटीसी की वैल्यू है या फिर बीटीसी है, तो आपका जो यहाँ पर टैग है एक मिल जाएगा Whale नाम से। इसके बाद में अगर आपके पास 1000 से भी ज़्यादा बीटीसी हैं या फिर मैं बोलूँ 5000 बीटीसी के समथिंग जो है यहाँ पर हैं आपके पोर्टफोलियो या फिर मैं बोलूँ आपका क्या वॉलेट के अंदर, तो आप कहलाए जाओगे यहाँ पर हम्पबैक। अब देखो हम्पबैक आपने जो है यहाँ पर अभी जो है एक वो सुनी होगी, सॉरी सुनी होगी मैं कह रहा हूँ देखी होगी, अवतार 2 देखी होगी, तो उसमें जो है हम्पबैक को दिखाया गया है, वो मछलियों से भी बहुत ज़्यादा बड़ी, यानी मैं बोलूँ कि भेल से भी जो है बड़ी यहाँ पर होती है, तो उसको जो है हम हम्पबैक बोल देते हैं। तो आप इस चीज़ से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपका जो पोर्टफोलियो वो कहाँ पर है और आप किस टैग के अंदर आते हो। आप नो कॉर्नर हो, श्रिम्प हो, Crab हो, Octopus हो, फिश हो, डॉल्फिन हो, शार्क हो, Whale हो, हम्पबैक हो, तो वो सारी चीज़ आप देख लेना। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो बिल्कुल से मैंने सोचा आपको बता दिया जाए। हालांकि ये सारी चीज़ मैं शेयर करता रहता हूँ अपने ट्विटर हैंडल वगैरह, यहाँ पर अपने इंस्टाग्राम वगैरह पर, तो उनसे भी आप जो कनेक्ट हो सकते हो, वो आप वहाँ पर आपको जो है एक पोस्ट देखने के लिए मिलती रहती हैं। सारे के सारे लिंक के डिस्क्रिप्शन, सारे के सारे जो लिंक है मेरे सोशल मीडिया के वो डिस्क्रिप्शन में आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। वीडियो को कर देना लाइक, चैनल पर इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियो आपको देखने के लिए मिलती रहती हैं। तो मिलता हूँ नई वीडियो नए अपडेट के साथ, जब तक के लिए टाटा बाय बाय।